हिंडे टिनेमा के मशूर अभिनेत्री राच्ष्री वो किसको याद नहीं होगी। अभिनेत्री राच्ष्री ने दर्शिकों के दिलों में खास जगा बनाई। उन्होंने इंडस्री को कई हिट फिल्म में दी। राश्री ने अपने दर्मदार अधाकारी के दम पर फैंस के दिलों पर राज किया। राश्री का पूरा नाम राज शमरी शानताराम है। राश्री लोग प्रिय फिल्म निर्माता वी शानताराम और उनकी पहली पत्नी वह अभिनेतरी जैश्री की बेटी है। वही उनके भाई कीरण चांताराम मुंबई के पुर्व शरीफ थे। अभिनेत्री आज अपना उन्यासिवा जरम दिन मना चुकी है। चलिए इस अवसर पर हम आज उस अभिनेत्री से जुड़ी कुछ खास बातें आपको बताएंगे। राच्व्री का जन 8 अक्टूबर 1944 को मुंबई में हुआ था। राच्व्री ने बचपन में भी अभिने करियर की शुरुवात कर दी थी। राच्व्री ने घर बसा के देखो गृहस्ती, नवरंग और इस्त्री जैसी फिल्मों में बाल कलाकार की भूमिकाय निभाकर अपने करियर की शुरुवात की थी। इसके बाद बतौर अभिनेत्री राच्व्री ने अपने पिता वी शांताराम की 1964 में आई फिल्म गीत गाया पत्थरों ने से डेब्यू किया। इस फिल्म में वर हिंदी सिनेमा के दिगज अभिनेता जितिन्र के साथ नजर आई थी। यह फिल्म बोक्स ओफिर पर हिट साबित हुई। अभिनेत्री को उनकी अधाकारी के लिए सराहा भी खया। हिंदी सिनेमा में धीरे धीरे राच्व्री काम्याबी की सीड़्या चड़ती गई। उन्होंने शामी कपूर सहीत कई दिगज निताओं के साथ काम किया था। 1967 में अभिनेत्री ने राजकपूर के साथ फिल्म Around the World में काम किया। फिल्म ब्रमचारी के बाद उनकी लोकप्रीता में और भी ज्यादा इजाफा हुआ। उन दिनों राश्व्रे इंडस्ट्री की सर्वस्रिष्ट अभिनेत्रियों की सुची में शामिल थी। लेकिन उन् उन्होंने शशेकपूर और मौस्मी चटर जी के साथ काम किया था। फिल्मी दुनिया से दूरी बनाने की वज़ए थी राश्व्रे की शाधी। अभिनेत्रे ने मश्वूर अमेरिकी टेलर ग्रेग चैपमैन से शाधी की है। शाधी के बाद उन्होंने फिल्मी दुनिया को पूरी तरस से अलविदा कह दिया। दरसल राज कपूर के साथ अमेरिका में अराउंड वर्ड की शूतिंग के दौरान राश्व्रे के मुलाकात अमेरिकी छात्र ग्रेग चैपमैन से हुई। दोनोंने तिन साल बाद भारते रीती रिवाजु से शाधी कर ली। और रा अमेरिका में ही राश्व्रे ने अपने पती के साथ कस्टम कपडों का बिजनिस शुरू किया। हाला कि फिल्मी दुनिया से दूरी बनाने के बाद भी अभिनेत्री का फिल्मों से लगाओ कम नहीं हुआ। अपने शौक के चलते अभिनेत्री हैक ओ लाल्टन टेंटेड ल अबसकी हार्दिक बधाई और शुक्कामनाई हमारे साथ बने रहिए बॉलिगूट की अन्य दिल्चस्प खबरे जानने के लिए तब तक के लिए नमस्कार।